टीम इंडिया की जीज ठे खुस होगा पाकिस्तान सेमिफानल में पहुँचने के लिए रास्ते की तलास भारत और सी लंका की बीच वानकीड़ स्टेडिय में मैच खिला जाएगा पाकिस्तान को टीम इंडिया की जीज से फायदा हो सकता है बहरत टीम विशकप 2023 के सेमिफानल के बेहत करीब है वे सिलंका को हराते ही सेमिफानल में पहुच जाएगी टीम इंडिया की जिससे पाकिस्तान को भी उम्मीदे होंगी अगर भारत मुंबई के वानखिड़े स्टेडियम में सिलंका को हरा देता है तो पाकिस्तान के सेमिफानल में पहुचने की उम्मीदें जिन्दा रहेंगी सीलंका टीम अगर हार जाती है तो बहार हो जाएगी इसी वज़े से अगर टीम इंडिया जीतती है तो पाकिस्तान को भी खुसी होगी दरसल टीम इंडिया फिलाल पॉइंटे उन पर दूसरे नंबर पर है उसने 6 मेंच खेले हैं और सभी जीते हैं टीम इंडिया के पास 12 पॉइंट्स हैं जबकि पाकिस्तान 5 में नंबर पर है पाकिस्तान ने साथ में से तीन में जीते हैं और चार में हार का सामना किया है पाकिस्तान के पास छे पॉइंट्स हैं स्रीलंका के पास 4 पॉंट्स है अगर वो जीच जाती है तो पाकिस्तान की बरावरे पहुँँच जाएगी इस वज़े से पाकिस्तन और स्रीलंका के भी सेमी फाल में पहुँचने की बेहुत कम सम्भाब ना है लेकिन इसके वाबज़ुत ब राश्ता तलास रही होगी पाकिस्तान का सेमेफानल में पहुंचने का रास्ता दूसरी टोमों की हार और जीच से होकर गुजरता है अगर भारत जीच जाता है तो इसमें आप पाकिस्तान को फायदा होगा इससे पहले न्यूजिलेंड के खिलाब तच्छन अपरिका ने जीच दर्ज की इससे भी पाकिस्तान को फायदा हुआ न्यूजिलेंड फिलाल चौथी नंबर पर है उसके पास आठ पॉइंट है अब पाकिस्तान को बचे हुए दौनों मैच जीतने होंगे उसका एक मैच न्यूजिलेंड से दूसरा इंगलेंड से है गोरटलवै की बांगलादेश की टीम पहले ही भार हो चुकी है उसने 7 मैच खेले हैं और शिर्फ एक मेही जीत दर्ज की है बांगलादेश के पास सिर्फ दो पॉइंट है बांगलादेश का एक मैच और दूसर सी लंका से है ऐसे में पाकिस्तान की टीम सेमिफानल में पहुँच पाएगी है नहीं हमें कमेंट वॉक्स में जरू बताएं अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वैल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक के बटन पर किलिक करना ना भूलें चोंकि हम इस चैनल पर किरकेट से जुड़ी अपडेट लगाताल लाते रहते हैं